कि नेपाल में जिस तरह से चाइना अपना कपजा करता जा रहा है चाइना अपने पैर जमाता जा रहा है उसके बारे में जो काटमांडू में बैठे हुए लोग हैं काटमांडू में बैठे हुए पॉलिटीशन हैं वो कोई एक्षिन या जवाब देहीत है क्यों नहीं कर दे ऐसा है जहां तक नेपाल की राजनिती और वहां के राजनितिक दलों का सवाल है लगभग ये सपस्ट हो रहा है कि वहां के राजनितिक दल जो है वो स्वयम और स्वतंत्र रूप में बहुत सारे निरणे नहीं ले पा रहे हैं कहीने कहीं वो यूरोप के दवाव में आ जाते हैं कहीने कहीं चीन के दवाव में आ जाते हैं कहीने कहीं इसलामिक सक्टियों के दवाव में भी दिखते हैं और चर्च के दबाव में भी दिखते हैं और इसके कारण उनको राजनिती करनी होती है और अपने देश के लिए अपने दल के लिए सायद आर्थिक संग्रह भी करना पड़ता होगा इसलिए कहीं न कहीं कई मामलों में जो सचमुच राष्टर के हित में उनको सोचना चाहिए वो राष्टर हित के बारे में कम सोचते हैं और दल हित के बारे में ज्यादा सोचने लगते हैं इसलिए ये स्थिती लगती है कि वहां कभी चाइना हावी हो रहा है दिखता है तो कभी चर्च हावी दिखता है तो कभी पस्षिमी देश हावी दिखते हैं और बीच में ऐसा भी किया जाता है कि ये सारे चीजों को छुपाने के लिए वहां भारत बिरोधी एक माहौल बनाया जाता है ताकि लोगों का ध्यान भारत की रत तरब जाए और बाकी देशों के साथ जो साथ गांट है उसको गुपत रखा जाए तो यही में कारण है तो आपका कहने का मतलब अब इसलिए वहां कि जो पॉलिटिक्स है या पॉलिटिक्स है वो आवाज नहीं उठा रहे हैं जी एक्चुली वास्तों में वही है कि जब दस जगह से हम सहयोग लेंगे तो आवाज दस की कैसे उठाएंगे जैसे पस्वी देश हैं और चाइना है यह दोनों देश आपस उनको सपस्ट देश हित के बारे में सोचना चाहिए और देश के हित के लिए और देश की जनता के हित के लिए क्या अच्छा है उस पर काम करना चाहिए किसी के दवाव में नहीं आना चाहिए जी जब से नेपाल के अंदर रास्त अंदर की सरकार गिरी है नेपाल के अंदर बहुत सारी political parties बन चुकी हैं जो अपने देश को नहीं समाल पा रही हैं वहां के जो देश के लोग हैं उनका हाल बत से बत्तर होता जा रहा है तो आपको क्या लगता है कि ground report क्या है लोगों की मन में क्या चल रहा है इसलिए वहां के जो राजनितिक दल हैं उन्होंने नेपाल नेपाल की मौलिक नेपाल की मूल संस्कृती परंपराओं का बिचार न करते हुए जो काम किया उसका परिणाम ये है कि वहां की राजनिति आज भी अस्थिरता की तरफ है स्थिर राजनिति आज भी नहीं है देखे इतना बुरा समय अगर नेपाल के लिए चल रहा है आप आप कभी भी देखेंगे कि जो Christian Missionaries हैं, वो वहाँ पर अपना पैर जमाती जा रहे हैं, आप देखेंगे भूकम पाता है या फिर कुछ आता है, तो वो लोग खाना लेके आते हैं, साथ में बाइबल लेके आते हैं, और उन्हें कनवर्जन की तरफ धकेलते हैं, इसके बारे म आबादी साधे तीन करोड के आसपास है, अब साधे तीन करोड की आबादी में वहाँ हजारों NGO काम कर रही हैं, और वो हजारों NGO पस्मी देश की NGO हैं, इसी तरह चीन के भी कई NGO वहाँ काम कर रहे हैं, मिडल इस्ट इस्लामिक एजंसियां उनके NGO भी काम कर रहे हैं, और ज के भी कहीं न कहीं प्रतेक्ष्य चुनाव में सांसद नहीं आते हैं तो अनुपातिक जो मत प्रतिशत उनको मिला है उसके अनुसार कोई न कोई उनका भी सांसद वहां प्रतिनी दित्यों के रूप में रहता है ऐसे स्थिति में जहां करीब करीब मुख्य दल जो नेपाली Communist Party एमाले हो या नेपाली Communist माववादी हो और अभी तो एमाले और माववादी Communist Party मिल के एक नेपाल Communist Party United यह बनाया है तो इसके कारण क्या होता है कि कहीं न कहीं राजनितिक दलों को देश और अपने दल की चिंता के बजाए नेताओं का अपना स्वार्थ अपना चोकी का चिंता ज्यादा है और इसी के कारण नेपाल में क्या हो रहा है कि चर्च चर्च का एक बहुत बड़ा काम यह है कि वहाँ सीधे साधे हिंदू समाज का धर्मानतरन करना और धर्मांतरन करने के तरीके भी कई हैं, जैसे पहले नेपाली समाज में फूट डालो, यानि नेपाली समाज में विभिन्ना उप जातिया हैं, जैसे राई है, लिंबो है, तामंग है, मंगर है, गुरुंग है, उसके बाद वहाँ थारू है, जनजातिया बहुत है, मदेश सबसे अधिक आज के दिन में चर्च है और चर्च से भी अधिक वहाँ चर्च द्वारा प्रायुजीत संस्थाएं उस संस्थाओं के माध्यम से वहां बहुत बड़ा काम होता है और कहते हैं कि नेपाल में जितनी आवादी नहीं है उसकी तुलना में हजारों की संख्या में ग्षिक काम कर रहे हैं और केवल चर्च ही नहीं वहां तो इस्लामिक शांजी की बहुत तेजी से काम कर रहे हैं और रहा हिंदू समाज तो हिंदू समाज में विभाजन करो बुद्धिस्त समाज में विभाजन करो लोग को भड़काओ और इसके बारे में वहां की राजनितिक दल कुछ नहीं बोल रही है और उनका शत्ता कायम रहेगा उनको अभी भी डर लग रहा है कि नेपाल में अगर हिंदू समाज संगठित हुआ जागरित हुआ वह अपनी संस्कृती परंपरा भासा की तरफ मुड़ा तो फिर वहां इनके जो धंदे हैं ये बंद हो जाएंगे इसलिए इन्होंने सबसे पहले हमला किस पर किया हिंदू रास्टर पर किया हिंदू समाज पर किया हिंदू त्वक पर किया हिंदू संस्कृती पर किया यहां तक कि मावादी आंदोलन जब चरम पे थे तो मावादियोंने सबसे पहले क्या क्या गौव की हत्या की सारवजन इस्लामिक रूप में मावादियों ने क्या क्या जो ब्राह्मन छित्री जनेव धारन करते हैं हमारे संस्कृत पढ़ने वाले विद्धार्थी जो सिखाया रखते हैं उनके जनेव को काटा सिखाओं को काटा तिलक लगाने से मना किया मंदिरों में पूजा पाठ करने तक को लेकिन इनके बर्चस वाले छित्रों में चर्च का काम कभी नहीं रुका इस्लामिक काम कभी नहीं रुका बेसक उनका ये समर्थन करते रहे और वो भी इनका समर्थन करते रहे यही कारण है कि आज नेपाल की जोस्तिती है नेपाल जिस दिशा में जा रहा है ये धर्मांत से भी समाप्त हो जाए इसलिए नेपाल के नागरीकों को जागरित होना और अपने बारे पुरुवजों के बारे में अपने गवरोपुर्ण इतिहास के बारे में सोचना यह अत्यांत आवश्यक्ट हो गया है उनकी जो करण गवर्मेंट है और चाइना जिस तरह से उनसे लेंड चीनता जा रहा है उनकी टेरेटरी को अपने खब्जे में करता जा रहा है तो आपको क्या लगता है कि इंटरनेशनली इस पर कुछ होना चाहिए असा देखिए जहां तक इस चीन के नेपाल में हस्तचेप का प्रश्ण है और चीन द्वारा नेपाल के जमीन को हडपने का प्रश्ण है तो मैं एक विशय क्लियर कर दूँ कि अब तक नेपाल की जो राजनितिक दल हैं उन्होंने नेपाली जनता को अपने स्वार्थ लिए भारत बिरोधी अभियान चला के अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए बीच बीच में भारत बिरोधी अभियान चला के भारत बिरोधी नारे बाजी करवा के और वो अपनी ये सारी चीजों को छुपा रहे थे इसी क्रम में उन्होंने बार-बार नेपाल की चाहें के भूमी पर अतिक्रमन किया ऐसा प्रश्न उठाया और कर रहा है लेकिन प्रमान के रूप में कुछ नहीं दे पाए इसलिए बार-बार भारत और नेपाल का जो संबंद है 1950 की संधी मैत्री संधी के अनुसार भारत के वेक्ति नेपाल आराम से जा सकते हैं कोई वीशा पासपोर्ट की जरूत नहीं है वहां जाके काम कर सकते हैं रह सकते हैं रोजगार कर सकते हैं ऐसे ही नेपाल के लोग भारत आ सकते हैं रोजगार कर सकते हैं पासपोर्ट वीशा की कोई जरूत नह रहे हैं यानि 3.5 करोड की आवादी में आप एक करोड प्रवासी नेपाली जो भारत से आर्थिक उपारजन कर रहा है और भारत में काम कर रहा है और अपना देश समझ के कर रहा है उनको यह नहीं लगता कि भारत उनके लिए बिरेश है ऐसे स्थिति में वहां की सरकारों ने क्या किया कि बार बार भारत विरोधी अभियान चला के अपने सत्ता सुख के लिए जब भी राजनितिक पार्टियों के बीच में चुनाओ का प्रशना आया वहां चुनाओ का प्रशना आया वो एक ही नारा भारत विरोधी नारा लगाओ वहां के लोग को भड़काओ और बढ़काने के बाद भोट में अपना उल्लू सिधा करो, केपी सर्मा ओली ने भी वही किया, जब ये सत्ता में आए तो इन्होंने पहले भारत के साथ तो अच्छे संबंद रखे, लेकिन जैसे ही माववादी इनके साथ मिल गए, तो इन्होंने एक माहौल बनाना शुरू कि तो उन्होंने भी फिर से भारत विरोधी हतकंडा चलाया, उन्होंने कभी कहा कि ये सारा काम भारत कर रहा है, वो कभी कहा कि भारत हमारे सिमाओं को हड़प रहा है, और उनकी पार्टी उनके लोगों ने ऐसा किया, और उन्होंने एक और कदम चलाया, लिपुलेक, काला प महीने में अप्रहल महीने में उन्होंने नेपाल के संसमग्ष मेंं एक नया नकसा परस्ता पारित KAR और उसमें लिंपिया धुराइ लिपुलिक और काला पानी का एरिया समाभाइस कि क्या अब हम यह समझ लें कि एक नेपाल चीम कुल रखने वाली पार्टी का उदय होना चाहिए ऐसा है जहां तक नेपाल में भारत समर्थक पार्टी उदय का आप कोई प्रस्न ही नहीं है हमारा इतना ही मानना है कि नेपाल में कोई भी दल आए वह दल नेपाल के बारे में सोचे नेपाल के हित के बारे में सोचे जैसे मैं एक उधारन देता हूँ जिस तरह से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्य मंत्री थे और उनको स्रीमती सोनिया गांधी ने गोदरा कांड के बाद मौत का सौधागर और उनके बारे में यूरोप में अमेरिका में इतना अपपरचार किया जिसके कारण नरेंद्र मोदी जी को अमेरिका ने वीशा देने से मना कर दिया उनका कारिकम में जाने तक मना कर दिया लेकिन वही प्रधान मंत्री बने तो उन्होंने वैरभाव नहीं रखा अमेरिका से उन्होंने भारत के हित के लिए कदम बढ़ाए और वही अमेरिका प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के लिए रेड कार्पेट बिछा दिया और वही अमेरिका आज भारत का एक प्रकाड मित्र है यानि सामरिक स्थिती से लेके आर्थिक मोर्चे से आमेरिका मोधि मोदिजी और निटी संभ भारत के साथ खड़ Τοय मेरा मुन सब्सक्राइब कि इसलिए मेरा ये मानना है कि नेपाल की राजनितिक दल कि यह कहıl Mosko fees वास्तों में नेपाल का सच्चा मित्र कौन हो सकता है यूरोप हो सकते ही, या अमेरिका हो सकता है, या चीन हो सकता है, या भारत हो सकता है.